दोस्तों आज हम यह आई वियार आई इजर नंगर में आए हुए हैं हमारे कुछ दोस्त हैं यहाँ पे मिश्टर मोहित पटेल रमाकांत जी और यहाँ पे यह सर्वे कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे फिस्रीज पालन देखने आए हुए हैं बहुत सारी यहाँ पे बैराइटी हैं दुनियादारी पता नहीं क्या-क्या यह दिखा रहे हैं यहाँ पे इतना अच्छा लग रहा है कि साइद ही हम आपको इसके बारे में बया कर पाएंगे और यह बहुत ही अच्छा है यहाँ पे यह सेम की बहुत बढ़िया बैराइटी जो यहाँ पे तयार की जा रही है और यह बहुत इब बढ़िया बैराइटी है काफी अगर दिखाई देती हो सेम है तुरई है कई चीजों की यहाँ पर variety है और सामने वो भिंडी आपके लिए दिखाई दे रही है यहाँ पर छोटा बकरी बाड़ा बना हुआ है यहाँ पर बकरी बागरा पालना सिखाते हैं कई लोगों को और किसी भी चीज की जानकारी सैटिव के ट्रेनिंग आप ले सकते हैं यहाँ पर आई वी यार आई जणनगर बरेली के अंदर प्रदस्वन एकाई मतश सह बकरी पालन यहाँनी की मचली पालन बकरी पालन साथ में कर सकते हो इस प्रकार का आप नेट बन बाके जाल बन बाके यह काफी बड़ा मचली तालाब बना हुआ है यहाँ पे बहुती प्रकार की मचलीयों की बेरैटी तयार की जा रही है और इदर छोटा से तालाब देख रहे हो इसमें मचली के बच्चे हैं और नई प्रजातियां तयार की जा रही है ये इसके बारे में देखिए बोर्ड लगा हुआ है और हमारी ये साथ ही मित्र गूम रहे हैं आज एक इंटरव्यू के दोरान हम यहां पे आये हुए थे तो मैंने सोचा लाओ सर्वे करके यहां पे देखते हैं भरमार करके क्या निकलता है ये केले की बहुत सारी प्रजातियां है आपको नजर में आ रही होगी केले वगेरा है ये देखिए और बहुत कुछ इसके अंदर है आप कुछ भी यहां से सीख सकते हो भाई एक केले की कितनी अच्छी वेराटी है देख लीजिए निमू का पेंड है यहां पर यह देखो कलम बनाई जा रही है यहां पर यह कलम रूट बनाई जा रही है यहां पर इसके बारे में भी आप कलम मालचिंग की जा रही है निमू के पेंड से कई सारी कलम यह मचली और बत्तक या मुर्गी पालन दोनों साथ साथ किये जा रहे हैं यहां पे बत्तक आपको सामने दिखाई दे रही होगी और यहां पे उसने अंडे भी दे रखे हैं और बच्चे भी हैं सारा सबको साफ साफ दिखाई दे रहा है यहाँ पे नीम के पेंड पे आपको दो दो पेंड दिखाई देंगे देखो पेंड एक है उपर पेंड दो जमें हुए यह और पेंड है यह सागवन के टाइप का लगता पर बटका पेंड भी बोला जाता है फिस्ट फार्मिंग आई वी राई इजन नगर यह दिस न्यू वाराईटी इन शकरकन